Good morning students. How are you all are? I hope you all are fine. Today we will learn Nutan Abhinav Hindi Praveshika part three. चलो लास्ट वीडियो में हमने पार्ट 24 भारतीय महीने यानी कि इंडियन मंथ्स उसके बारे में पढ़ाई की थी। आज हम पार्ट 25 हमारा जो अंग्रेजी महीने हैं उसके बारे में हम पढ़ाई करेंगे, ठीक है। तो अंग्रेजी महीने इंग्लिश मंथ जिसे हम जनवरी फरवरी वो कहते हैं, वो होते हैं अंग्रेजी महीने। वर्ष के अंग्रेजी महीनों के हिंदी और अंग्रेजी नाम इस प्रकार है। देखो फर्स्ट होगा हमारा जनवरी, हम हिंदी में उसे जनवरी बोलते हैं और इंग्लिश में हम जान्युआरी। फिर दूसरा जो महीना है वो है फरवरी, उसे हम इंग्लिश में फेब्रुआरी कहते हैं। जो तीसरा है वो है मार्च, उसे हम इंग्लिश में भी मार्च ही कहते हैं। फिर आएगा फोर्थ पे अप्रैल यानी कि अप्रैल महीना। फिर आएगा फिफ्थ में मई, उसे हम इंग्लिश में मई कहते हैं। फिर आएगा सिक्स महीना जून, तो उसे पर हम इंग्लिश में भी जून ही कहते हैं। चलो उसके बाद आएगा सेवन्थ नंबर पे जुलाई, वो भी जुलाई ही रहेगा। फिर आएगा एट नंबर पर अगस्त, तो हम उसे इंग्लिश में अगस्त कहते हैं। फिर नाइन नंबर पे आएगा सितंबर, उसे हम इंग्लिश में सितंबर महीना कहते हैं। टेंथ नंबर पे आएगा अक्टूबर, उसे हम इंग्लिश में अक्टूबर कहते हैं। इलेवेंथ में आएगा नवंबर, तो हम उसे नवंबर कहते हैं। और ट्वेल्थ नंबर पे आएगा दिसंबर यानी दिसंबर। तो इस तरीके से हमारे एक से लेके बारह महीने जो है उसके इंग्लिश और हिंदी नाम यहाँ पे दिए हैं। अब हम उसका स्वाध्याय करेंगे। चलो पढ़ो और लिखो, रीड एंड राइट। आपको क्या करना है, यहाँ पे लिखा है जनवरी, तो आपको यहाँ पे वही नाम नीचे देख के लिखना है। इस तरीके से आप लिखना, लाइन के नीचे आपको लिखना होगा, ठीक है, जनवरी। फिर उसी तरह से फरवरी, थर्ड में आएगा मार्च, फिर फोर्थ अप्रैल, पाँच मई, सिक्स जून, सेवन्थ आएगा जुलाई, एट आएगा अगस्त, फिर नौ नंबर पे सितंबर, दस नंबर पे अक्टूबर, ग्यारहवा नंबर पे नवंबर और बारह नंबर पे दिसंबर। तो इस तरीके से ये हिंदी नाम दिए हैं अंग्रेजी माह के, तो वो आपको यहाँ इस प्रकार लिखने हैं लाइन के नीचे, ठीक है। अब आगे देखते हैं।
निम्नलिखित महीनों के नाम अंग्रेजी में लिखो। Write the name of the month in English. यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको हिंदी नाम दिए हैं तो उसके अंग्रेजी माह के नाम आपको लिखने हैं। तो अगस्त, तो अगस्त को हम कहते हैं August, A U G U S T, ठीक है। उसी तरह से अक्टूबर, तो उसे हम इंग्लिश में कहते हैं October, O C T O M B E R. इस तरीके से जनवरी, जनवरी का spelling January, J A N U A R Y. फिर आएगा सितंबर, सितंबर को हम कहते हैं September, S E P T E M B E R. मई, मई का होगा मई, एम ए वाई। चलो अब आएगा फरवरी, तो फरवरी का स्पेलिंग रहेगा F E B R U A R Y. इस तरीके से आपको स्पेलिंग लिखने होंगे। चलो अब आगे देखते हैं, खाली जगह में सही महीने का नाम लिखो। Fill in the blanks with the correct month. स्वतंत्रता दिवस डैश महीने में आता है, तो हमारा स्वतंत्रता दिन होता है अगस्त महीने में पंद्रह तारीख को, पंद्रह अगस्त। ओके, अब बाल दिवस डैश महीने में आता है, बाल दिवस नवंबर महीने में आता है, उसे हम चौदह नवंबर यानी कि नेहरू जयंती जब होती है तब मनाया जाता है। गांधी जयंती डैश महीने में आती है, तो वो आती है अक्टूबर महीने में, दो अक्टूबर को हम गांधी जयंती मनाते हैं। तो इस तरीके से आपका होमवर्क रहेगा। ये जो स्वाध्याय है वो आपको आपकी बुक में करना है, ठीक है।